नमश्कार स्वागत आपका न्यूस वर्ल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुलत्यागी जब घर में बच्चा पैदा होता है तो खुशी का माहौल होता है लेकिन क्या कभी कोई सोच भी सकता है कि एक दिन का बच्चा जंगल में पड़ा मिले जी हाँ ऐसा ही कुछ बिजनौर में हुआ है जहाँ पर इंसानियत की सारी हदे माता पिता ने पार कर दी और अपने नवजात को जंगल में तड़पने के लिए छोड़ दिया लेकिन कहते हैं ना जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है और इसलिए अपनों ने बच्चे को ठुकराया तो गैरों ने अपना लिया देखिए ये खास रिपोर्ट आज कल हर माबाब अपने बच्चों को बहुत नाजो सिपालते हैं और उन्हें अच्छी शिक्षा दे कर एक अच्छा इंसान बनाने की जहार रखते हैं लेकिन आज के समय में कुछ माबाप ऐसे भी होते हैं जो इंसानियत को शर्मसार कर देते हैं जी हाँ ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि बिश्णौर से कैसा ही माबला सामने आया है जहां पर जंगल में एक दिन का नवजात बच्चा पड़ा मिला ग्रामिणों ने जब बच्चे को देखा तो उसकी सूचना चायल हेल्प लाइन और पोलस को दी जिसके बच्चे को अस्पताल में भरती कराया गया सर यह बच्चा थाना बड़ा मोशेत्र से मिला है और यह बच्चा लावारी सबस्ता में पाया रहा है दरसल बिच्चना और के बड़ापूर इलाके के जंगलों में नवजाद बच्चे को मिलने से संसनी फैल कई थी चाइल्ड हेल्पलाइन की टीम ने बच्चे को अपने कब से मिल लिया और नगीना अस्पताल में भरती कराया जहां पर बच्चे की खालत नाजुक देखते हुए बच्चना और जिला अस्पताल के लिए रेफर कर दिया गया फिलाल बिज्रो पुलेस और अन्य विभाग बच्चे के माबाप की तलाश कर रहे हैं जी एक महिला आई थी उनके साथ साइब कॉंस्टेबल भी थे तो लेकिया थे बच्चे को पुछा भी था कि कौन है बच्चा पुरूना ने बताया पर वहां से पी एस्टी नगीना इसको एडमिट किया था नगीना में बच्चे को देखा हुब ड़क्टर ने उसके वाद पर यहां रेफर किया है आगे जो टीटमेंट रोज की अभी बच्चा देखिए एक बच्चा बाहर रहा है गंगी में रहा है तो ऐसी कंदिशन में किया है बच्चों की आलत बाद में पता चलती है अभी तो बच्चा ठीक लग रहा है नवजात के मिलने को लेकर तरह तरह की चर्चा हो रही है इस्थानी लोगों में चर्चा है कि अब विवाहिता युफ्ती ने नवजात को पैदा होने के बाद ऐसे छोड़ दिया सब उस बेरहम मा को कोस रहे हैं जिसने इस बच्चे को ऐसे छोड़ दिया लेकिन इस बच्चे के माबाप कौन है किसने इस बच्चे को जंगल में छोड़ा इन तमाम सवालों के जवाब जाच के बाद ही पता लग पाएंगे इस वीडियो में फिलाल के लिए इतना ही लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहें न्यूस वाल इंडिया